ही सिरूप जी बात करेंगा सोयबीन की तो सोयबीन में आपको क्या लग रहा है क्योंकि हम देख रहे हैं कि वायदर में भी 6400 के आस पास ही सोयबीन है और जो हाजिर है हाजिर में भी सोयबीन 6400-6500 पर ही विक्ति निज़र आ रही है और बात करें यूएस सोयबीन की तो यूएस सोयबीन में आज 1400 के उपर के लेवल्स देखने को मिले हैं हाला कि लाल निशान पर ही है रुपा जी आपको क्या लगता है विदेशों में तो सोयबीन को लेका पॉजिटीवी ट्रेंड देखने को मिल रहा है लेकिन इंडिया में देख रहे हैं, भारत में देख रहे हैं कि सोयवीन की कीमतों में जादा तेजी देखने को मिल रही है बावजूद इसके कि जो भारत है खादे तेलों की आपूर्ती के लिए विदेशों पर निरवर है हम पहले देखते थे कि जब भी वीदेशों में खादय तेलों में गटबड होती थी तब भारत में भी मंदी तेजी बंदी नजर आती थी ऐसे में आपको क्या लग रहा है क्या यह चुनाव की वज़ा से हो रहा है या फिर कि फंडामेंटल में कुछ चेंजेश आए है तो पॉजिटीव ही है बेस में एडिबल ओल पैक के फंडामेंटली अगर हम नजर दोड़ाएं तो जिस तरीके से खबरे निकल कर आ रही है उससाब से तो जो खादय तेल है वो पॉजिटीव ही है लेकिन अभी इलेक्शन भी है और जिस तरीके से सरकार ने स्टेप उठाए है उसका भी एक असर देखने को मिले कि कीमते आगे उपर अब नहीं बढ़ पा रही है तो मुझे लगता है कि यहां से अभी प्रेशर जो है वो कॉंटिनूशन में बना रह सकता है और बहुत जादा जिरावट भी आप दियत यहगे लगी षकलीग झाल